Hello, hello students, I am Professor Mayur Mathur, SST College, Ulhasnagar 4. Today we are going to learn about one of the interesting topic, it's commodity market. तो आज हम सीखेंगे Commodity Market क्या होता है। सबसे पहले हम देखेंगे Commodity Market क्या होता है। अच्छा, Commodity Market को सीखने के पहले हमें देखना पड़ेगा सबसे पहले कमोडिटी क्या होती है। What do you mean by commodity? तो आइए जानते हैं कमोडिटी क्या होती है। कमोडिटी वो हर एक चीज़ है जो नेचर ने दी है। All the things which is provided by nature is known as a commodity. For example के तौर पे आप ले सकते हो, आप, आपको दिखाना चाहूँगा कॉटन, जिंक, कॉपर, एल्यूमिनियम, गोल्ड, ये सारे एग्जाम्पल जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं ये एग्जाम्पल्स हैं कमोडिटी के। तो इसको बोलते हैं कमोडिटी। तो इन शॉर्ट कमोडिटी वो हर एक वस्तु है जो नेचर ने हमें प्रोवाइड की है। नो डाउट उसको मैन ने एक्सट्रैक्ट किया है, बट जो दिया है वो नेचर ने दिया है, तो इसको बोलते हैं कमोडिटी। हमारा इंडियन Commodity Market जो है वो टू टाइप्स में डिवाइडेड है। कौन से कौन से two types? First is agriculture and second is non agriculture. Agriculture में क्या क्या आता है पहले देखेंगे। तो एग्रीकल्चर में आप देखना चाहोगे तो ओनियन, टमाटो, ग्रेन्स, जीरा, कॉटन, ये सारी चीज़ें जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है वो एग्रीकल्चर में आती है। और अब बात करते हैं सेकंड नॉन एग्रीकल्चर की। नॉन एग्रीकल्चर में क्या क्या आता है सर? नॉन एग्रीकल्चर में सबसे पहले मैं बात करूं तो मेटल्स आते हैं। मेटल्स सर, मेटल्स फिर से दो में डिवाइडेड हैं, एक प्रीशियस मेटल, एक नॉन प्रीशियस मेटल। तो पहले देखते हैं प्रीशियस मेटल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। प्रीशियस मेटल क्या होता है? जो कीमती होता है, जैसे कि गोल्ड एंड सिल्वर, आपको आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा दो गोल्ड और सिल्वर। सर इसका दूसरा नाम है बुलियंस, इसको हम बुलियंस मार्केट भी बोलते हैं। तो इसका नेक्स्ट अनदर जो नेम है वो है बुलियन मार्केट, ठीक है। अब ये हो गया प्रीशियस। अब इसके बाद आता है non precious metal. Non precious को हम सिंपली बोलते हैं बेस मेटल्स। क्या बोलते हैं? Base metals. बेस मेटल्स में क्या क्या आता है? जिंक, कॉपर, एल्यूमिनियम, ये सारी चीज़ें जो है, स्टील, ये सारी चीज़ें जो है बेस मेटल्स में आती है। तो जैसे कि मैंने इंडियन Commodity Market बताया टू टाइप्स में है, एक हमने देखा एग्रीकल्चर और एक देखा नॉन एग्रीकल्चर। नॉन एग्रीकल्चर में दो चीज़ें थी, एक बेस मेटल, एक प्रीशियस मेटल। अब इसके अलावा एक और चीज़ इसमें आती है जिसको हम बोलते हैं एनर्जी।
एनर्जी का भी समावेश जो है वो कमोडिटी में ही होता है। आपके स्क्रीन पे दिख रहा है एनर्जी और उसके साथ साथ क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल और एनर्जी, ये दोनों भी जो है non agricultural types of commodity है और इसको हम ट्रेड करते हैं Commodity Market में, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। एग्जाम्पल ये है कि हम बात कर रहे हैं इंडियन Commodity Market का, तो मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, एक इंडिया का हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। इंडिया में ज़्यादातर लोग मैक्सिमम जो तीन चीज़ें आपको आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रही है उसमें इन्वेस्ट करते हैं। कौन सी तीन चीज़ें? सिल्वर, गोल्ड एंड लैंड। ये तीन चीज़ों में जो लोग हैं ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। अब अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ गोल्ड का, अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर गोल्ड में एग्जांपल गोल्ड में जो है इन्वेस्ट करते हैं, तो मैं यहाँ पे आपसे आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि गोल्ड अगर आपको परचेस करना है तो उसके कितने तरीके हैं? तो आप बोलोगे सर सिंपल तरीका है, मैं अपनी मम्मी के साथ जाऊँगा, पापा के साथ जाऊँगा, शॉप पे पैसे लेके, पैसे देके गोल्ड लेके आऊँगा। नहीं, मैं आपको यहाँ पे बोलूँगा आप रॉन्ग हो, दो तरीके हैं। सर आज तक तो हमको एक ही तरीका पता था, तो दो तरीके कहाँ से आ गए? There are two ways to invest in gold. यहाँ से चालू होता है हमारा Commodity Market में आपको सिखाना। मैं अभी तक आपको सिर्फ बता रहा हूँ कमोडिटीज़ क्या होती है, ठीक है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे कौन से दो तरीके हैं जिसमें आप गोल्ड परचेस कर सकते हो। पहला तरीका ये है, फिजिकली आप गए आपकी मम्मी के साथ शॉप पे, आपने शॉप पे पैसे दिए, आपने गोल्ड खरीदा और वो फिजिकल गोल्ड लेके आपको घर पे आ गए, उसको बोलते हैं फिजिकल ट्रेडिंग, फिजिकल शॉपिंग। दूसरा तरीका है ऑनलाइन शॉपिंग का। अब ऑनलाइन कैसे सर आप मैं अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे? ना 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 ना, उसको बोलते हैं Commodity Market ऑनलाइन। ऑनलाइन आप जब गोल्ड परचेज करते हो तो वो हम ट्रेड करते हैं Commodity Market में। तो आइए इसको समझने के लिए मैं आपको सिंपल एग्जाम्पल के हिसाब से समझाना चाहूँगा, ठीक है। तो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, दो फ्रेंड्स हैं, एक है विक्रांत और दूसरा है सुहास। तो पहले हम बात करेंगे सुहास की। सुहास एंड विक्रांत ये दो फ्रेंड्स हैं, ठीक है। ये आपस में दोनों दोस्त हैं, दोनों को जो है गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना है। जैसे मैंने आपको बोला कमोडिटी एक गोल्ड है, गोल्ड एक कमोडिटी है, उसमें इन दोनों को इन्वेस्टमेंट करना है। तो सुहास और विक्रांत दोनों को इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सुहास की। अब देखते हैं सुहास क्या करता है। तो पहला एग्जाम्पल है सुहास का। सुहास क्या करता है, सुहास एक शॉप पे जाता है, गोल्ड की शॉप जो आपको दिख रही है, वो शॉप पे जाता है सुहास।
पैसे देता है थर्टी थाउजेंड रुपीज़, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं एक अमाउंट का, और दस ग्राम मतलब कि एक तोला, एक तोला सोना लेके आता है। तीस हज़ार सुहास ने दिया, दस ग्राम मतलब कि एक तोला सोना उसने शॉप से लेके वो आ गया, ठीक है। अब सुहास को कितने में मिला? थर्टी थाउजेंड में सोना मिला, एक तोला, जो कि उसने शॉपकीपर को पैसे दिया और वो गोल्ड लेके अपने घर पे आ गया। इस एग्जाम्पल को, फर्स्ट एग्जाम्पल को बोलते हैं फिजिकल ट्रेडिंग। क्या बोलते हैं? Physical trading. फिजिकली सुहास अपने शॉप पे गया, उसने लिया गोल्ड, पैसे दिया और आया, इसको बोलते हैं फिजिकल ट्रेडिंग, जो आपके सामने पूरा स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा शॉप है, एक सुहास है, सुहास ने पैसे दिया है उसको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ और गोल्ड लेके वो अपने घर पे चले गया। तो अब इससे क्या होगा, इससे सुहास की रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है सुहास की रिस्पॉन्सिबिलिटी? सर कैसे? सुहास ने फिजिकली गोल्ड लेके आया है और उसको अभी घर पे रखना है। अब इसमें क्या क्या हो सकता है सर? अगर सुहास कहीं ट्रैवलिंग में जा रहा है, कहीं बाहर जा रहा है, तो रिस्क है, शायद उसका सोना चोरी हो सकता है। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि बाहर ट्रैवलिंग पे जा रहा है, उसने अपना वो सोना, तो बोलता है नहीं नहीं सर मैं एक काम करता हूँ, मैं ट्रैवलिंग पे जा रहा हूँ और मेरे घर में चोरी हो सकती है, तो मैं एक काम करता हूँ, ये सोने को ना मैं बैंक के लॉकर में रख देता हूँ। कहाँ रख दूंगा? बैंक के लॉकर में। अब जब मैं ये सोने को बैंक के लॉकर में रखता हूँ तो मुझे बैंक के लॉकर के चार्जेस भी देने पड़ते हैं, तो वहाँ पे फिजिकल गोल्ड की रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी बहुत इंक्रीज हो जाती है सुहास के लिए, ठीक है। तो ऐसा वो रखता है। और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद सुहास एक हफ्ता, एक महीना या तीन महीना, जैसे आप ऊपर देख रहे हो यहाँ पे कि ये तीनों महीने में ये कुछ समय के बाद सुहास वो गोल्ड को सेल करने जाता है। कहाँ पे सेल करने जाता है? जहाँ से उसने लिया था गोल्ड, जहाँ से लिया था वो शॉप पे। तो तीन महीने के बाद जब सुहास वो गोल्ड को सेल करता है तो गोल्ड का जो अमाउंट है, गोल्ड का जो रेट है उस समय थर्टी वन थाउजेंड होता है। कितना होता है? जैसे, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि वो गोल्ड का जो रेट है वो अभी थर्टी वन, तो सुहास ने परचेज कितने में किया था? थर्टी थाउजेंड में किया था। अब तीन महीने के बाद रेट कितना है गोल्ड का? थर्टी वन थाउजेंड है। तो सुहास को टोटल जो प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट मुनाफा जिसको बोल सकते हैं हम लोग, प्रॉफिट, प्रॉफिट होता है सुहास को टोटली वन थाउजेंड रुपीज़ का। वन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट होता है सुहास के पास। तो तीन महीने में वन थाउजेंड सुहास का प्रॉफिट हुआ। कितना रुपया इन्वेस्ट करके? थर्टी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करके। ये हो गया बात सुहास का, ठीक है। अब आते हैं हम दूसरे एग्जाम्पल पे, विक्रांत, जो सुहास का फ्रेंड था। अब विक्रांत ने क्या किया, विक्रांत को भी इन्वेस्टमेंट करना था गोल्ड में। विक्रांत क्या करता है, सुहास से एकदम ही अलग, वो गोल्ड परचेस करता है ऑनलाइन Commodity Market से। कहाँ से परचेस करता है? ऑनलाइन Commodity Market से वो गोल्ड परचेस करता है। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, यहाँ पे विक्रांत क्या करता है, अपना गोल्ड का बुकिंग करता है। ठीक है, 10 ग्राम सेम जितना सुहास ने लिया था, 10 ग्राम गोल्ड का बुकिंग करता है और 10 ग्राम मतलब एक तोला, एक तोला बुकिंग करता है जब वो उसका रेट 30,000 है। बट इस केस में समझने की बात है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, इस केस में विक्रांत जो है वो सिर्फ 3000 रुपीस मतलब टोटल अमाउंट का सिर्फ 10%, जिसको बोलते हैं मार्जिन मनी। क्या बोलते हैं जिसको? Margin money. मार्जिन मनी का अगर मैं आपको अ, समझा दूं मार्जिन मनी क्या होता है, 10% जो विक्रांत मार्जिन मनी पे कर रहे हैं, margin money is equals to token money. कभी आपने सुना है डाउन पेमेंट? सर हम लोग डाउन पेमेंट करके गाड़ी लेके आए, टोकन मनी, टोकन देके हम लोग वो चीज़ को लेके आते हैं। जैसे आप अपनी आ, कभी कहीं ना कहीं अपने रिलेटिव्स के साथ आप गए होंगे या पेरेंट्स के साथ आपने फ्लैट बुक कराया, तो फ्लैट बुक कराने के साथ टाइम पे जो 20 लाख रुपीस पूरा फ्लैट का अमाउंट है आप वो नहीं पे करते हो। आप बिल्डर को जो है कंस्ट्रक्शन को सिर्फ token amount, token money pay करते हो और वो अपने नाम पे रजिस्टर करवाते हो, तो उसको बोलते हैं टोकन मनी। तो वैसे ही मैंने आपको बताया कि विक्रांत ने क्या किया, विक्रांत ने जो थ्री पर टेन परसेंट जो मार्जिन मनी है 30,000 का वो दिया और 30,000 का पूरा गोल्ड का एक सर्टिफिकेट Commodity Market से उसने परचेज किया। अब इसमें क्या होता है, ये एज कंपेयर टू सुहास की जो परचेसिंग है उससे सेफर है। एज कंपेयर टू जो सुहास ने लिया था गोल्ड उससे सेफर है। कैसे सर? वो एक सर्टिफिकेट है जो मेरे मोबाइल के अंदर है या जो मेरे, अ, अ, जो मेरे ट्रेडिंग अकाउंट में है, वो सर्टिफिकेट है, मैं उसको कभी भी सेल करूँगा। ठीक है, तो मतलब ऑनलाइन ट्रेडिंग जो है लिटिल बिट सेफर है। अब वैसे ही क्या होता है, विक्रांत भी कुछ समय के बाद, एक महीना, दो महीना या तीन महीना, तीन महीने के बाद उसको सेल करता है और सेल करके वो जो है, अ, 1000 रुपीज़ का प्रॉफिट जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पे वो भी सेम कमाता है। तो आप बोलोगे सर सुहास ने भी लिया 30 में, उसने सेल किया, विक्रांत ने भी लिया 30 में, उसने सेल किया, तो उन्होंने वन वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया। मतलब आपके हिसाब से सर विक्रांत और सुहास, सुहास और विक्रांत, विक्रांत और सुहास दोनों ने 1000 ही तो प्रॉफिट कमाया, उसमें डिफरेंस क्या है?
क्या डिफरेंस है, क्यों ऐसा सर? ठीक है, देखते हैं। अब फिजिकल और ऑनलाइन, ये दो चीज़ें आपके स्क्रीन पे है। अब बोलोगे सर दोनों ने परचेस किया, दोनों ने सेल किया, दोनों ने सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट कमाया, तो इसमें क्या अलग है? बहुत अलग है सर। क्या है देखते हैं। अब ये एग्जाम्पल को, अ, जो है कंक्लूड करते हैं। सर सुहास ने क्या किया था ना, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किया, थर्टी थाउजेंड उसने इन्वेस्ट किया, उसके ऊपर थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आ गई थी और वो देके उसने one thousand rupees thirty one thousand में जो गोल्ड को दिया और वन थाउजेंड रुपीज़ अर्न किया। मतलब सुहास ने थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करके वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया। अगर आप परसेंटेज वाइज इसको देखोगे तो सिर्फ थ्री परसेंट जो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो जो सुहास ने है वो ओनली थ्री परसेंट का, तीन परसेंट का जो है प्रॉफिट कमाया। और यही अगर हम लोग विक्रांत के केस में देखते हैं तो विक्रांत ने क्या किया, विक्रांत ने सिर्फ टेन परसेंट मार्जिन मनी पे किया, थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। मार्जिन मनी पे करके उसने पूरा गोल्ड का जो है सर्टिफिकेट परचेज किया, ट्रेडिंग अकाउंट से, Commodity Market से परचेज किया और उसका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के ख़त्म होने के पहले उसने उसको बेचा, तो उसने भी वन थाउजेंड कमाया। बट यहाँ पे विक्रांत ने सिर्फ थ्री थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करके वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया। मतलब जो परसेंटेज वाइज अगर हम प्रॉफिट देखा जाए विक्रांत का, तो वो प्रॉफिट था थर्टी परसेंट। तो दोनों में ये डिफरेंस है। सुहास ने थर्टी थाउजेंड पे करके थ्री वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया और विक्रांत ने जो है सिर्फ margin money three thousand rupees pay करके वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया। तो सर अगर मैं आप दोनों को कंपेयर करूं, अगर हम प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट के मामले में हमेशा Commodity Market में जो ऑनलाइन ट्रेडिंग होती है, ठीक है, दो चीज़ें हैं, ऑनलाइन और फिजिकल, तो ऑनलाइन ट्रेडिंग में हमेशा ज़्यादा प्रॉफिट है। क्यों? क्योंकि सर उसमें आप कम से कम margin money, token money pay करके उस अमाउंट को, अ, जो है पूरा ले सकते हो और उसको सेल करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो सर इसका मतलब ऐसा है कि अच्छा, और इसमें क्या प्रॉफिट है सर? इसमें ये प्रॉफिट है कि जो आपका ऑनलाइन मार्केट है वो मॉर्निंग टेन ओ क्लॉक से लेके सुबह दस बजे से लेके रात के साढ़े ग्यारह बजे तक चालू होता है। आप टाइमिंग्स देख सकते हो कितना है। अच्छा तो सर ये बात है तो हम लोग एक काम करते हैं, आज ही आज, आज जैसे आपने बोला तो हम अपने मम्मी डैडी को लेके जाएंगे और हम ना, अ, फिजिकल परचेस नहीं करेंगे, हम सर Commodity Market में पापा को बोलूँगा आप गोल्ड ले लो, उसमें फ़ायदा होगा। नहीं, जब आपको Commodity Market में डील करना है, जब आपको Commodity Market में इन्वेस्टमेंट करना है, जब आपको Commodity Market में पैसे लगाने हैं, तो उसका आपको पूरा नॉलेज और ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। जब तक आप उसकी ट्रेनिंग और नॉलेज नहीं लेते हो तब तक आप उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो। क्या अगर ऐसे ही आपने इन्वेस्ट किया तो आपको फिर भारी मात्रा में लॉस, लॉस हो सकता है। तो इसके लिए आपको Commodity Market में इन्वेस्ट करने के पहले आपको क्या करना है, आपको जो है उसकी ट्रेनिंग्स लेना है, उसका सेशंस देखना है और उसके बाद ही आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, तभी वो आपको प्लस पॉइंट होगा और फ़ायदेमंद होगा। ठीक है, तो ये था हमारा Commodity Market. मैंने आपको सिर्फ अभी तक ये समझाया, जो टॉपिक का जो नाम था कमोडिटी मार्केट, उसमें कमोडिटी क्या होती है और मार्केट कैसे चलता है, क्या डिफरेंस है Commodity Market में, मतलब फिजिकल मार्केट में और ऑनलाइन मार्केट में। जो Commodity Market है अब पूरा ऑनलाइन हो चुका है, ऑनलाइन मार्केट। तो अभी हम देखेंगे कि उसमें क्या होता है, कैसे होता है। अभी तक मैंने आपको सिर्फ समझाया कि कमोडिटी क्या होता है, वो कैसे काम करता है, उसके टाइमिंग्स क्या होते हैं, उसमें कैसे इन्वेस्टमेंट होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझाया एक एग्जाम्पल से सुहास और विक्रांत के। अब जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू है वो हम देखेंगे कि यहाँ पे जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, what is commodity, it is nature produce item rather than a manufacturing product. Commodity क्या होती है? कमोडिटी वो सारे आइटम्स है जो नेचर प्रोड्यूस करता है rather than a manufacturing product. जो भी चीज़ें हमें नेचर से मिलती हैं उसको बोलते हैं कमोडिटी। वो सारी चीज़ें जो हमें नेचर देता है उसको बोलते हैं कमोडिटी। जैसे आपके एक स्क्रीन पे देख सकते हो, वहाँ पे कॉटन है, जिंक है, कॉपर है, क्रूड ऑयल है, सिल्वर है, गोल्ड है, ये सारी चीज़ें जो आपको दिख रही है उसको बोलते हैं कमोडिटी, जो हमें नेचर देता है। अच्छा, तो सर जो रेफ्रिजरेटर होता है, जो एसीज होती है, नहीं नहीं नहीं, वो तो है वो मेन मैन मेड प्रोडक्ट है, उसको कमोडिटी नहीं बोलेंगे। कमोडिटी हम उसको बोलेंगे जो सारी चीज़ें हमें नेचर प्रोवाइड करता है। समझ रहे हो मेरी बात? तो ये मैंने आपको हमारा जो टॉपिक है Commodity Market, तो मैंने अभी आपको इन शॉर्ट क्लियर किया कि कमोडिटी क्या होती है। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको ये बता रहा हूँ कि Commodity Market क्या होता है। A commodity market is a market place for buying and selling of in physical और वर्चुअल मार्केट। Commodity Market वो प्लेस, वो प्लेस होती है जिसमें हम लोग बाय एंड सेल करते हैं, कैसे, फिजिकली और वर्चुअली। तो ये हम, हम इसके बाद से जो बात करेंगे वो वर्चुअली की बात करेंगे, जो Commodity Market है। ठीक है, तो मैंने अभी आपको समझाया कमोडिटी क्या होती है और Commodity Market क्या होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको एक डिफरेंस बता देता हूँ कि आपके माइंड का जो डाउट्स है वो क्लियर हो जाएगा। आ, सर हमें शेयर मार्केट तो आज तक पता था कि क्या होता है, कि हम लोग वहाँ पे क्या करते हैं, शेयर सर्टिफिकेट कंपनी की जो शेयर्स हैं उसमें डीमेट अकाउंट में उसकी ट्रेडिंग करते हैं। तो सेम वैसे ही है। देखो मैं दोनों का डिफरेंस आपको समझाता हूँ, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा दो, दो पॉइंट्स हैं। दो फर्स्ट पॉइंट है वो है शेयर ट्रेडिंग क्या होता है।
When exchange involves trading in company shares, जो हम लोग कंपनी के शेयर्स में ट्रेड करते हैं उसको बोलते हैं शेयर मार्केट और शेयर ट्रेडिंग। अब यहीं पे when exchange involves trading in raw and primary product, raw and primary जो नेचर ने हमें दिया है वो सारी चीज़ों का ट्रेड जो है वो Commodity Market में होता है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं, अ, शेयर मार्केट और Commodity Market, ये दोनों के बीच में मैंने आपको डिफरेंस समझाया। तो अभी तक मैंने आपको समझाया कि, कि क्या होता है मार्केट, कमोडिटी कैसे चलता है, Commodity Market क्या होता है, कमोडिटीज़ में कौन सी चीज़ें आती हैं। और टोटल इंडिया में हमारे दो टाइप्स के Commodity, अ, मार्केट है, agriculture, non agriculture. Non agriculture में मेटल्स और एनर्जीज आती हैं। उसके बाद हमने एक एग्जाम्पल से इसको पूरा सीखा, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट होता है कि कमोडिटी क्या होता है, Commodity Market क्या होता है, उसके टाइमिंग्स क्या होते हैं और वो कैसे चलता है। तो जैसे कि अभी हमने देखा कि शेयर्स ट्रेडिंग और कमोडिटी ट्रेडिंग में डिफरेंस। आइए अब देखते हैं, let's see the definition of the commodity market. Commodity market according to the Forward Contract Regulations Act 1952 defines goods as every kind of movable property other than the actionable claims, money and securities. वो सारी चीज़ें, वो सारी मूवेबल प्रॉपर्टी सिर्फ तीन चीज़ें छोड़ के, कौन सी कौन सी? Actionable claim, money and securities, ये सबको छोड़ के बाकी सारी चीज़ें जो नेचर ने प्रोड्यूस की है as per the Forward Contract Regulation Act 1952 comes under the commodity. तो कमोडिटी का डेफिनेशन का मतलब है कि वो सारी चीज़ें जो, अ, नेचर ने प्रोड्यूस की है सिर्फ तीन चीज़ों को छोड़ के, actionable claims, money and securities, ये सबको छोड़ के जो सारी चीज़ें नेचर ने प्रोड्यूस की है उसको हम बोलते हैं कमोडिटी। अब हम चलते हैं एक पार्ट के ऊपर, अ, जो, अ, हमने पहले कर चुके हैं, उसको मैं फिर से एक छोटे से, अ, आपके जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू है मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आपको अगर मीनिंग या इंट्रोडक्शन ऑफ Commodity Market लिखना है तो कैसे होगा। Commodity market is a market place where buyers and sellers come together to settle a price at which commodity get traded. Commodity market एक मार्केट प्लेस है जहाँ पे बायर्स एंड सेलर्स आते हैं, एक प्राइस को सेट करते हैं और वो कमोडिटी का ट्रेड करते हैं। The, the price is determined by demand and supply of the commodity. उस कमोडिटी का प्राइस कैसे डिटरमाइंड होता है? डिमांड एंड सप्लाई। कमोडिटी का डिमांड कितना है और उसका सप्लाई कितना है, तो डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस से जो है कमोडिटी का प्राइस वहाँ पे डिसाइड होता है, ठीक है। तो आज हमने यहाँ पे किया कि कमोडिटी क्या होती है, कमोडिटी मार्केट कैसे काम करता है, उसका डेफिनेशन क्या है, Commodity Market का इंट्रोडक्शन क्या है, उसके टाइमिंग्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स के मार्केट हैं कमोडिटी इन इंडिया। इसके नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे का करेंगे जिसमें आप लोगों को बताऊंगा इसका इवेल्युएशन कहाँ से हुआ, इसके फीचर्स क्या है, कौन-कौन मेन प्लेयर्स हैं जो Commodity Market में ए, काम करते हैं या जो Commodity Market को चलाते हैं, क्या ब्रोकर्स कैसे होते हैं, ये सारी चीज़ें we are going to do in our next lecture. So lecture में बने रहिए। आई होप आप सभी लोगों को मज़ा आया होगा लेक्चर में। Please subscribe the video. Thank you very much. Professor Mayur Mathur signing off. Thank you.